Hi guys, welcome to my YouTube channel. I am pinnukumar. मैं फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर पे बात कर रहा थे, कर रहे थे। मैं पिछले क्लास में कीबोर्ड के विभिन्न की के बारे में बताया थे। आज मैं दूसरे इनपुट डिवाइस MOUSE पे, पे बात करूंगा। आइए MOUSE के किस किस पॉइंट पे बात करेंगे सबसे पहले उसको देख लेते हैं। तो फर्स्ट में इंट्रोडक्शन ऑफ MOUSE, सेकेंड में टाइप्स ऑफ MOUSE। आज मैं इस टॉपिक पे बात करूंगा। तो सबसे पहले चलते हैं introduction of computer, introduction of MOUSE की ओर। तो सबसे पहले व्हाट इज MOUSE, हर का सम माइंड में सवाल आता है कि MOUSE क्या है। तो मैं पिछले क्लास में, पिछले वीडियोज में मैंने पढ़ा था इनपुट डिवाइस के बारे में। तो उसमें मैं पढ़े थे कि इनपुट डिवाइस कौन-कौन होते हैं। तो आइए, मुझे MOUSE के बारे में कुछ पिछले वीडियो में मुझे जानकारी हो चुकी थी। तो आइए मैं इस वीडियो में आपको, आपके लिए मैं पूरे एक्सप्लेन के साथ लाया हूँ। चलिए सबसे पहले बात करते हैं व्हाट इज MOUSE। तो MOUSE is input device, it is known as pointing, pointing device. It is used to select or open anything, anything on computer with, with help mouse pointer.
सबसे पहले बात करते हैं MOUSE क्या है। तो mouse is a an input device, it is a known as a pointing device. हम जानते हैं कि MOUSE क्या है, इनपुट डिवाइस है। उसको और किस नाम से हम जानते हैं, पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से जानते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी सारा फंक्शन किसी पॉइंटर के ही सहारे में क्या करते हैं, करते हैं, इसलिए क्या इसको पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से हम जानते हैं। क्या रहा, it is a use to select और open anything on computer with help the mouse pointer. हम MOUSE को क्या करते हैं, MOUSE के सहारे कोई भी हम फाइल या कोई प्रोग्राम या फोल्डर को क्या करते हैं, ओपन या सेलेक्ट करने का काम करते हैं। जिस तरह मैं MOUSE को निर्देशित करता हूँ वो उस फाइल या उस फोल्डर को क्या करता है, उस पर वर्क करता है। जो मैं उसे निर्देशित करता हूँ वो करने का वो, वो वहाँ फोल्डर या फाइल या प्रोग्राम को ओपन या सेलेक्ट करने का क्या करता है, वो वर्क करता है। किसके सहारे करता है, उस पॉइंटर के सहारे। अब आते हैं सर पॉइंटर का कर्सर क्या होता है। तो पॉइंटर, पॉइंटर हो गया जो कि आपको MOUSE को तीर के जैसा आपको देखने को क्या होता है, मिलता होगा। और कर्सर हो गया जो आप देखते होंगे कोई फाइल या कोई डॉक्यूमेंट्स जब टाइप करते हैं तो आप देखते होंगे इस लकीर की तरह क्या होता है, वो अप डाउन होते रहता है, है ना, वो क्या होते हैं, कर्सर होते हैं। आप जहां कर्सर को आप क्लिक रहेगा वहां से आपका टाइप या कोई भी फंक्शन आपका कार्य करेगा, या कोई भी इमेज या कोई भी प्रोग्राम आपको सिलेक्ट रहेगा तो वही काम करेगा। आज बात करते हैं कि हम MOUSE को किस तरह से यूज करते हैं। प्रेजेंट टाइम में MOUSE हम किस तरह से यूज करते हैं। हम यूज करते हैं उसके पॉइंट क्या करते हैं, उसके सारे क्या पॉइंटर के सारे सारे वर्क करते हैं, पर किस तरह से वर्क करते हैं, MOUSE का यूज करते हैं, आइए आज हम बताते हैं। Present time, present time you can for different action using a computer, computer mouse. First में single click, second double click, third right click, different action and four part, क्या फोर पार्ट कंप्यूटर mouse. पहला single click, double click, right click और four drop and drop and drop and drag, drop and drag, drop and drag. आइए मैं आज MOUSE के इसी चारों विधि से क्या करते हैं, MOUSE को हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। सब प्रथम क्या करते हैं, single you, single click, double click, right click और drag and drop, drag and drop. First में सिंगल क्लिक। सिंगल क्लिक क्या होता है, आइए सिंगल क्लिक से पहले एक बात करते हैं कि आपको यहाँ सिंगल क्लिक, डबल क्लिक दिया हुआ है, राइट क्लिक दिया हुआ है और क्या ड्रॉप एंड ड्रॉप दिया है। तो आज के जो हम MOUSE यूज करते हैं, आप देखिए इस तरह का आज का MOUSE हम क्या करते हैं, यूज करते हैं। ये होते हैं राइट होते हैं और ये क्या होते हैं, लेफ्ट होते हैं, क्या स्क्रॉल बार होते हैं। तो आप देखते हैं सर इसमें राइट किया, राइट क्लिक के बारे में बताया गया और लेफ्ट क्लिक के बारे में तो बताया नहीं गया। पर आप जान लीजिए कि ये दोनों जो है क्या जी, लेफ्ट क्लिक के बारे में ही बताया गया। किस तरह से बताया गया, अगर आपको कोई कह दे कि आप MOUSE को सिंगल क्लिक कीजिए तो आप राइट क्लिक को मत कीजिएगा। जब क्या कीजिएगा, सिंगल लेफ्ट क्लिक को ही कीजिएगा, क्योंकि सिंगल क्लिक और डबल क्लिक का नाम किसका है, लेफ्ट, लेफ्ट क्लिक के ही नाम है। उसी पे क्या करते हैं, वर्क करते हैं। आपको एक बात बोल दिया जाए कि आप सिंगल क्लिक कीजिए तो आप राइट क्लिक मत कीजिए, किसको कीजिएगा, सिंगल क्लिक को ही कीजिएगा, सॉरी लेफ्ट क्लिक को, लेफ्ट बटन को ही क्लिक कीजिएगा। आपको डबल ही बोल दिया जाए तो लेफ्ट क्लिक को डबल बार क्लिक करना है। अगर जब आपको राइट बोला जाए तो आप राइट क्या कीजिएगा, बटन का आप यूज कीजिएगा। तो इसी है कि जब आपको सिंगल क्लिक किया जाए तो क्या जी, एक बार आपको लेफ्ट क्लिक को क्लिक करना है, लेफ्ट बटन क्लिक करना है। डबल क्लिक है तो आपको लेफ्ट वाले बटन को दो बार प्लेस प्रेस करना है। नेक्स्ट है राइट क्लिक, तो राइट क्लिक आपको बोले तो क्या करना है, राइट क्लिक को इस तरह क्या करना है, इसको क्या करना है, प्रेस करना है। नेक्स्ट है drop and drag, drag and drop क्या क्या यूज करते हैं, आप देखते होंगे स्क्रीन पे बहुत से फोल्डर, मानी कोई भी मानिक फोल्डर है या आइकन है, उसे क्या करते हैं, इस लेफ्ट साइड से क्या करते हैं उसको राइट साइड क्या करते हैं, किसके सहारे जी, MOUSE के पॉइंटर के सहारे क्या करते हैं, एक ओर से क्या करते हैं दूसरी ओर की ओर लेके जा-, जाते हैं। वही क्या हो गया, ड्रैग एंड ड्रॉप हुआ। आज ज़्यादा क्या, आज को MOUSE जो यूज करते हैं वो कौन सा यूज करते हैं, ऑप्टिकल MOUSE का यूज करते हैं। कौन सा MOUSE का करते हैं, ऑप्टिकल MOUSE। आप ऑप्टिकल MOUSE आप देखना चाहते हैं तो आइए, जो आप इस MOUSE को देख रहे हैं ये क्या है, ऑप्टिकल MOUSE।
ये देखिए राइट साइड, लेफ्ट साइड और क्या है, ये स्क्रॉल है। इसी के सहारे क्या करते हैं, मैं स्क्रीन को ऊपर अप डाउन क्या करते हैं, करने का कार्य करते हैं। आइए अब बताते हैं टाइप्स ऑफ MOUSE। आप उसमें सारा चीज़ MOUSE के बारे में कितने प्रकार के होते हैं सारा चीज़ क्या कीजिएगा, आप जान जाइएगा। टाइप्स ऑफ MOUSE, MOUSE को आज तीन तरह से विभाजित किया है। फर्स्ट है मूवमेंट के अनुसार, सेकेंड है कनेक्शन के अनुसार, तीसरा है बटन के अनुसार। तो चलते बात करते हैं सर्वप्रथम मूवमेंट के अनुसार। मूवमेंट के अनुसार MOUSE को तीन तरह से बांटा गया है। वो पहला mechanical MOUSE, second number optical MOUSE, third number है ऑप्टो मैकेनिकल मैकेनिकल MOUSE। ये मूवमेंट के अनुसार, सर मूवमेंट क्या होता है, इसकी MOUSE की घूमने की, पॉइंटर की घूमने के अनुसार, MOUSE की घुमाने के अनुसार। तो सबसे पहले कहते हैं मैकेनिकल MOUSE। उसमें क्या होता है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे ये क्या है, मैकेनिकल MOUSE का चित्र है, फिगर है। इसमें क्या होता है कि आपको एक वाइट का बॉल की जैसे क्या होता है, गोल जैसा वो क्या होता है, बॉल होता है। वो क्या करता है, वो क्या करता है, मूव करता है। तो हमारा कर्सर क्या होता है, मूव करता है। नेक्स्ट है ऑप्टिकल MOUSE। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये हमारा क्या है, ऑप्टिकल MOUSE। इसमें क्या होता है, एक रेड बल्ब होता है, वो क्या करता है, वो क्या आता है, लाइट देता है। जब MOUSE को हम थोड़ा मूव करते हैं तो हमारा पॉइंटर भी क्या होता है, मूव होता है। नेक्स्ट है ऑप्टोमैकेनिकल MOUSE। जो स्क्रीन पे देख रहे हैं वो हमारा क्या है, ऑप्टिकल ऑप्टोमैकेनिकल MOUSE, जो क्या ऑप्टो और मैकेनिकल MOUSE के सहारे क्या बना हुआ है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं कनेक्शन के अनुसार। तो सबसे पहले बात करते हैं यूएसबी MOUSE।
यूएसबी MOUSE. आजकल हम लोग जो MOUSE यूज कर रहे हैं किसके अनुसार कर रहे हैं? यूएसबी के MOUSE अनुसार कर रहे हैं। आप बोलेगा यूएसबी क्या होता है, तो आप देखिए यूएसबी ये हुआ, क्या हुआ? यूएसबी है। ये क्या है? यूएसबी MOUSE। इसका कोई फिक्स पोजीशन नहीं होता, आप किसी भी यूएसबी हब में आप क्या कीजिए, इसको डाल दीजिए, आपका सपोर्ट कर जाएगा। अब बताइएगा कि यूएसबी का फुल क्या होता है, तो यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। यूएसबी MOUSE को आप बोर्ड पे आप देख सकते हैं, स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, ये क्या है? यूएसबी MOUSE है। सेकेंड अब आते हैं पी एस टू MOUSE। जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं वो क्या है? पी एस टू MOUSE है। इसमें आपको पिन की तरह आपको इसका जो फ्रंट भाग होता है जो क्या होता है, सर्किल की तरह रहता है, गोल रहता है। उसमें आपको सिक्स पिन की तरह, पिन की तरह सिक्स को मिलेगा। आप इसको, इसमें आपको सिक्स पिन देखने को मिलेगा। अब आते हैं थ्री नंबर में bus mouse. Bus mouse just P S two mouse की तरह ही होता है, सिर्फ इसमें देखिएगा कि पी एस टू में सिक्स पिन रहता है, तो इसमें आप देखिएगा कि सिर्फ क्या आता है, नाइन पिन रहता है। दोनों में क्या है, यही आपका अंतर है। दोनों का क्या होता है, सीपीयू में उसका फिक्स पोजीशन रहता है। आप उस जिस जिसमें आपको फिक्स दिया उसी में आप इसको अटैच कीजिए, अन्यथा आपको ये सपोर्ट नहीं करेगा। नेक्स्ट है सीरियल MOUSE। ये सीरियल MOUSE क्या होता है, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये क्या है, सीरियल MOUSE। इसमें यू, इसमें देखिएगा कि आपको वीजी केबल की तरह आप देखिएगा इतना आपको चौड़ाई की रहेगा और उसमें बहुत सारे क्या रहेगा, पिन मिलेगा आपको देखने को, बहुत सारे पिन आपको देखने को मिलेगा। आप जैसे कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। नेक्स्ट है वायरलेस या ब्लूटूथ MOUSE।
जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये क्या है, ब्लूटूथ या वायरलेस MOUSE है। इसमें आपको वायर की कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। इसमें MOUSE और उसके लिए क्या चाहिए, एक पोर्ट की ज़रूरत होती है, जो क्या सीपीयू में क्या होता है, फिट होता है। आप इसको कि, कितने भी दूरी पर आप इसको कुछ इसका रेंज रहता उतने डिस्टेंस पर आपको इसको करके आप यूज कर सकते हैं। बट वायर वाले MOUSE हो कि जितना भी उसको वायर हो पाता है वहीं तक आप उसको क्या कीजिएगा, यूज कर पाइएगा। आइए बटन के अनुसार बात करते हैं। तो बटन के अनुसार पहला single, single button mouse, second है डबल बटन MOUSE, थर्ड है थ्री बटन MOUSE। सबसे पहले बात करते हैं सिंगल बटन MOUSE, जो आप स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। ये क्या है हमारा सिंगल बटन MOUSE। इसमें सिर्फ क्या होते हैं, वन बटन होते हैं। आइए डबल बटन MOUSE, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये क्या है, डबल बटन MOUSE है। इसमें सिर्फ क्या होते हैं, दो को क्या होते हैं, बटन होते हैं। आइए थ्री है, तीसरा है थ्री बटन MOUSE, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये क्या है, थ्री बटन MOUSE है, जो कि आज के समय में हम यूज कर रहे हैं ऑप्टिकल MOUSE। उसमें कितने होते हैं, थ्री बटन्स होते हैं। फॉर लेफ्ट राइट और क्या होते हैं, स्क्रॉल भी होते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग का ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अगले वीडियो में मैं आप लोग के लिए स्कैनर और उसके प्रकार को लेकर आएंगे। जब तक के लिए थैंक यू, बाय।